परम सनमानियो गुरुरू गुरु खाल्सा सा संगर जी वाह गुरु जी का खाल्सा वाह गुरु जी की फते पगत फ्रीद जी नू छती साल तपस्या कर देनू गुजर गई सन फेर भी परमात्मा दी प्राप्ती ना होई चतिवें साल विच अचानक एक कटना वापरी जित्थे फ्रीदी जी तब कर रहे सन ओथे चिडियां ने अपने अवाज विच शोर श्राबा कर देता पगजी दी कागरता पांग होन दे कारण ओनाने क्रोध वेच आके चिडियांनू कहा मर जाओ चिडियो जो मेरी कागरता पांग कार रिया हो फ्रीज जी दे मूच व बचन निकले ही सन के सारियां चिडियां मर गईया फेर फ्रीज जी नो अपनी वाख सीदी ते खुशी भी परगठ होई ते चिडियां दे मरंते दयावी आई अते अगे प्रलोग दा पैवी लगया के मेरी वजा ना सैंकडे चिडियां मर गईया हन मन विच एप आवाया के फकीर नू ता किसे नू भी दुखनी देना चाईदा तार अब दी दरगा विच इज़त थुन्दी है मैं ता इन्यां चिडियां मार देती हन जैसा के गुर्बानी दा वाख है दूखना देई किसे जी पात्सियों कर जावो इनना सोचन तो बात फ्रीज जी ने कहा चिडियों जी पवो पगत फ्रीज जी दे मूँ तो एवाक निकले ही सन के सारियां चिडियां जियोंदियां हो गईया परमात्मा आप मिलन तो पहला तो पस्वी नो कई कोई दे दन्दा है जिस विच पदार्था दी प्राप्ती वड़याई दी प्राप्ती अते शक्तियां दी प्राप्ती हुंदी है जे कर एनना विच्चों किसे एक विच भी पर्च जाए ता परमात्मा दे मिलन विच दूरी हो जन्दी है जेका रेना नू लताड के अपनी मंजल वाल वाददा जावे के रिदी सिदी ता होर तरनादा स्वाध है जो नाम रास्तों तोड़दा है जैसा के गुर्बानी विच बाख है आप नात नाती सब जाकी रिद से दवरा साथ पर होन थे फ्रीज जी एस रुहानियस शक्ती दी प्राप्ती कारण कुझ हों में दे प्रवाभेठा आ गए फिर सोच फुरी के प्रमात्मा दी प्राप्ती नहीं होई कारबारता प्रमात्मा नू मिलन ली छड्या सी फिर अपने आपते रोस भी आया फिर एहे अपने पैरानों संगल पाके खुव विच पुठा लटक गए बहुत समा पुठा लटक दे होई जानके कामा ने मुर्दा जानके फ्रीज जी दे पैरानियां तलियां विच ठूंगे मारे जिस्ते फ्रीज जी ने खुदा दे प्रें विच एस लोग उचारन कीता फ्रीज दा तानसुका पिंजर थिया तलियां खुंडे काग अजैसो रब ना बहुडेो देख बंदे के पाग एक दण एक अयाली पेड़ा बक्रियां चारदा होया एसे खुदे पास आ गया उसने फ्रीज जीनों पुठा लटगदा देखे पुछया के हे फ्रीज साई तुसी ऐसा क्यों कर रही हो ता अगों फ्रीज जीने जवाब देता के मैं ऐसा खुदा दी प्राप्ती लई कर रहा हाँ अयाली दे पाग जागे उसने सोचया के मैं पे डा बकरियां आदे जंजाल विच कादे लई फसना है मैं भी खुव विच लम्मक के खुदा दी प्राप्ती कर दा हाँ उसने का आदी फूस नाड एक बेड बटया ते लता नों बन के खुव विच पुठा लटग गया जोदो का आदा फूस टुटन लाग पया ताँ खुदा ने उस दे पिछले अनेका जनवादी पकती ते इस जनम विचला प्रेम देखके उसनों आके दर्शन दिते एक ताँ पूरवले जनवादी तपस्या करके इस अयाली दा पूरवला अंकुर परगटेया ते रसक बेरागी दे रूप विच फुरीज जी दा मिलाप होया जिसतरा के गुरबाणी दा फुर्मान है पूरव करम अंकुर जब प्रगटे पेटेव पुरक रसक बेरागी ते दूसरा खुदा शर्दा विश्वाश ते प्रेम देया दीन है इस करके अयाली दे मरन दी परवा ना कर देया है जो दो जीवन दी बाजी खुदा दे ना दे लादती तद जल्दी ही खुदा ने परगट हो के अयाली नू मरन तो बचा लिया अयाली बहुत परसान होया फिर अयाली ने खुदा नू केहा के तुसी मेरे गुरू फृरीद जिनू भी दर्शन देओ अगों खुदा ने केहा के तेरा रसा टोटन वेच कुझ ही पल बाकी सन मैं जिन्दगी दे अंतले पला वेच ही मिलदा हाँ जिते मौत जिन्दगी वेच बहुत फर्क ना रहे फृरीद दा संगल अजे मोटा है उसनू टोटदेया अजे कई साल लगणगे तु अपने गुरू नू जाके आख के एहे तेरा तरिका मेनू परवान नहीं है अयाली दे कैन तो फृरीद जी खू विचों बाहर आए तेहरान होए के होन होर कोई मिलनदा तरिका जो खुदा ने इशारा दिता है ओ की हो सगदा है ते मैं किदर नू जावा ए सोच के वापस मुड़े के शायद मेरी बिर्द माही मेनू कोई तरिका दसे जदो फृरीज जी वापस मुड़े आ रहे सन तां गर्मी दी रूत होन करके फृरीज जी नू प्यास लगी तां उना ने देख्या के एक नगरतों बार ले पास से खूही दे विचों एक मुट्यार पाणी परके बाहर डोल रही सी तां उसनो देखके पाणी देण लगी किया के बीबी पाणी दी प्यास लगी है तू मेनू पाणी पला उस बीबी ने पगत फृरीज जी दी गलवल बहुत आत्यान नद ता ते कहा तुसी बैठ जाओ मैं अपना कम करन दो बाग तां नू पाणी पला दियांगी पर उसनो बीबी पाणी डोल पर पर के जमीन ते डोली जा रही सी फृरीज जी ने सोचया के एक कोई नीम पागल लग दी है पर जे पूरी पागल हुंदी तां संगर लाके बठाई हुंदी पर इसनो पाणी पर अनलई पर जे है इसलिए एहे पूरी पागल नहीं अधिक पागल है जिस करके पाणी डोली जा रही है फृरीज जी ने सोचया के सिद्रे बंदे गोडों काम लेंड लई जादा प्यार नाड जा फिर थोड़ा जहा करड़े शब्दा नाड के हा जावे ताँ उह कम करदा है इसलिए फृरीज जी ने फिर दूसरी बारी प्यार नाड के हा के बीबी तू पाणी पलोण दी था तू पाणी बहर डोली जा रही है तू मेनू पाणी क्यों नहीं पला रही बीबी ने फृरीज जी दी गल सुनके बड़ी तीरिज दा नाड के हा के फकीर साइं पाणी पलादन दी हां काली ना कर मेनू काम कारलैन दे फिर थोड़े समय तो बाद फृरीज जी ने कुछ गुसे दे लेजे वेच के हा के हे बीबी तू पाणी पलोना है जा नहीं ता फिर बीबी ने फृरीज जी वल पूरे ते अंगल वेख के के हा के फकीरा नू क्रोध शोबा नहीं दिन्दा ते नाले एह जंगल दियां चीडियां नहीं जेडियां तेरे बचना नाड मर जान गियां ते जी पैंड गियां तू चैर नाल बैठ जा मैं अपना काम करके पाणी पलादन दी हा एह सुनके फ्री साब जीदी पाणी पिंड तो बिना ही प्यास बोज गई ते सोचन लगे के चीडियां मरंदी गल मेरे तो बिना ते मेरे खुदा तो बिना किसे नूँ भी पता नहीं सी जिस औरत नूँ मैं पागल समिदा सी एता कोई अंतरजामी तपस्वी लग दी है फिर जो दो बीबी कुझ समय बाद पाणी डोलों तो हट गई ता उसने फ्रीजी नूँ कहा फ्रीज साइं आओ आके पाणी पिलो फ्रीजी ने कहा हे बीबी होन पाणी नालों भी ज्यादा मैंनू ए गल जानन दी रूची जा गई है के मेरियां चीडियां मारन ते जियोंदय करन वली गल दा ते नूँ के में पता लगा ते दूसरा ए के तू बेलोडा पाणी तर्ती उपर क्यों डोल रही सी एना दोमेस वलां दा उत्तर लैंड तो बाद ही मैं पाणी पिवांगा बीबी ने उत्तर दिता के एह अंतर जामता मेनू मेरे पती ब्रता तरम दी पर पकता ते परमातमा दी प्रेमा पकती करन ना प्राप्थ होई है मैं कारदा कामकार कर दी हां मेरे पती दी सेवातों परमातमा ने परसन होके मेनू अनत शक्तियां बख्ष दितियां हन मैं कदे आज तक कारामात नहीं दिखाई क्योंकि कारामा दुखोणी जित्थे अपनी होमेदा परकटावा करना है उत्थे रब्दी रजातों उल्ट भी है करामा दुखोन वाले रब्दों दूर हो जान दे हन इसलिए मैं सब कुछ जान दी होई भी रब्भी पेत गुपत रख दी हा हुन तो अड़ीशंका मेटन वास्ते अते ए सोच के के फकीर पाणी तो प्यासा ना चला जाए जे गया ता मेनू पाप लगेगा इसलिए दसन लगी हां तो अड़ा दूसरा प्रशन बे लोड़ा पाणी डोलन तो जानन दा है एथो सोको हां ते मेरी पैनदा कार है वो सारा प्रवार कि ते बाहर गया हुया है ते अचानक मेरी पैनदे कारनू अग लग गई है मैं एथो पाणी पाके बुजाई है जे यकीन नहीं ता नगरता पता लेके आप अपनी अखी जाके देख लो फरीज जिनू सुनके बहुत अस्चर्ज होया अते सो कोहाते जाके उना ने उस कारनू देख्या ते पुछण तो भी पता चलेया के कारनू अग लगी सी ते अचानक पाणी पैनदतों आपे ही बोज गई ता दूस्दी पैनकोलों पोचके वापस उसे मुट्यार नू गूरू ता रन लई आए ते जोदो उस बीबी नू अपना गूरू बणन लई याचना कीती ता उसने अगोँ ए केहा के हे फकीर साई तेरी तपस्या मेरे नाणू ज्यादा है दूसरा अपने तरम समाज वेच इस तरी नू गूरू बणन दी आगया नहीं है ऐसा मेरा पती भी करन नहीं दाएगा के मैं एक फकीर दी गुरू बणा फरीज जी ने कहा के हे बीबी फिर मैं हुण किदर जावा चती साल दी तपस्या तो बाद मैं ता शक्तियानों ही वटा मान बैठा सी ऐसी फकीरी नाणोंता मैं इस्तरी जामेवे छुंदा ताद मैं भी तेरी तरा कारवेचरंदा हुया पूरण पद प्राप्त कर लेंदा एहे निमरता दे बचन सुनके बीबी ने कहा के फकीर साइं होंसला नाहार मैं तेन्नू जो व्यक्ति गुरू बनन दे योग है उस कोड़ पे इदी हा उस बीबी ने एक राजे दी दस पाई के ओहो राजा भी है अते ग्यान वान भी है अते ओहो ही तेरा गुरू बनन दे योग है जो इस दर्या तो पार है तू तुला बना के इस दर्या तो पार होई ते उस कोड़ जाके उसनों गुरू तारण करी। उसनों की पशु सेंग मारके दूसरे नू दोखजंदेहान उस पुर्ख ने मेनू दर्यावेच रोग के पशुआ वळा काम कीता है। इसलिए उस पुर्ख दे सेरुपर सेंग हो जान। फरीज जी दे बचन हुंदया सार ही राजे दे सेरुपर सेंग हो गए। राजा बहुत हैरान होया अते फरीज जी नू अपने नड़ों वद करामाती देखके उसने केहा के इस दा तुला चल पवे। राजे दे बचन हुंदया सार ही तुला चल पया फरीज जी ने केहा के उस दे सेंग अलोप हो जान। ता उस राजे दे सेंग भी अलोप हो गए। जदो फरीज जी राजे नू जाके मिले ता पता चल या के तुला राजे ने ही रोकिया सी। उसनों गुरुता रंदी इच्छा प्रकटाई ता राजे ने केहा के गुरु बनदे मैं योग नहीं क्योंकि तुसी एक ता मेरे तो वत पस्या किती है ते दूसरा तुसी करामाद वेच भी मेरे तो काट नहीं बलकि वत हो। अपा दोमें ही करामाद दलदल वेच फसे होई हां जेकर गुरुता रंद करना है ता फेर खवाजा कुतबू दीन बख त्यार काकी जी दी शर्ण वेच जाओ। जेडे समद्रिष्टी बिर्ती वाले हां ते खोदा दे पाने वेच रैन वाले हां। मुर्षत आर्म कीता ओना दी सेवा अरम कीती फ्रीजी दी एह सेवा छती साल दी तपस्या नालोंवी कठन सी इस करके गुरु साहब जीने कठन कीता है के गुर पीरां की चाकरी महा करडी सुक सार। फ्रीजी राद देन सेवा विच ततपर रेंदे सान कदे भी अपने गुरु दा सुबावक भी कहा होया हुकम नई मोड़ दे सान सोगो उसनो इलाही हुकम समझ के निबोंदे रहे। योँ शेख फ्रीजी ने बारा साल अपने मुर्षद दी सेवा कीती। योँ शेख फ्रीजी दा जीवन संगत लई एक मार्ग दर्शन बढ़ेया। होया पुला चुकादी ख्यमा बख्षणी जी दासन वागया देओ वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फते।